नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का मेरे यूटूब चैनल टेक्निकल गार्डिंग विद अभी में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे पौधे की बारे में जो ऑक्सीजन देन रिलीज करने में जिस पौधे का नाम सबसे उपर आता है अगर आ लंबे-लंबे हो जाते हैं करीब दो-दो फिट के और यह मेरे पास द्वार्फ वाराइटी का है और आप देख सकते हैं कि इस एक पौट में यह कितने सारे पौधे तयार हो गए हैं तो आज हम इन्हें एक ही पौधे से कई सारे पौधे कैसे निकाले वीडियो में देखें और वेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आगे आनले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिलती रहें तो आजए दोस्तों सबसे पहले देख लिते हैं कि इसे हमें इस पौट से निकालके पौधों को अलग-अलग करके कैसे लगाना है किस साइज का पौट चाहिए कैसी सोयल चाहिए तो आज़े वीडियो स्टार्ट करते हैं तो बाद को दोस्तों सबसे पहले हमने इसमें अच्छे से वाटरिंग कर दी थी इन जह अच्छे से वाटरिंग कर दी थी तो पौध को फोड़ा हलके दो नीचे से रूट ज्यादा प्लांट से हो गए हैं तो र आसानी से बहार आ गया आप इनकी रूट्स को देख सकते हैं कितनी अच्छे से इसमें जाल बना हुआ है तो हम चुकि पानी हमने डाल रखा है मिट्टी काफी गीली है तो हम हलके हाथों से धीरे-धीरे इसे निकाल कर सभी पौधों को अलग कर लिए आप देख सकते हैं कितन कितनी पत्र क्याद JONब शेख सकते हैं कितना यहां कितना थे आपेता हैं कितना भ robot कर दो हमाई प्रूबधों से उलखी से दोड़ा प्रेंवाल एजा क्पास कर दो और दो हम भी टाल मेंगने आसा जले हैं कितना शोलक貳 जड़कोन से बितना। टार शोल्ल्ल rocket काईों से बि गजय है रहां जए अपकर दो बुब स्थाइब को जड़र को घबर इंदे रहां को जा दो जए दो कि अविए अब माझें पिकूल, जब वोह हैं, अजैं जब धादो क्तिनों, जड़ के लगादों को अविए धूलको भीड़र कोोज़े अरिया है ज़िए को घखता है को ज तो दोस्तों आप ये देख सकते हैं इस सारे पौधे जितने भी रूट्स निकले हैं ये एक मदर प्लांट था जिससे कि ये सारे पौधे मैं आपको दिखाऊंँ सभी पौधे इस मदर प्लांट से जुड़े हुए थे तो इन्हें हमें वहां से ब्रेक करके तोड़के अलग करना है दिखाऊंँ मैं आपको सभी पौधों में इस सभी पौधे अपने मदर प्लांट से जुड़े हुए थे तो सब को हमने उससे तोड़ते हुए ये देखिए इस केलाव मैं दिखाऊंँ आपको तो इस सभी पौधों को हमने अपने मदर प्लांट से अलग कर लिया है और आप देख सकते हैं इस एक छोटी से गमले में कितने पौधे हमें नए-नए मिले हैं करीब आठ पौधे हैं जो इस चार इंच के पौट में हमें मिले हैं तो अब हम इन आठो पौधों को नए पौट में लगाएंगे उससे पहले हमें क्या करना है प्रोपेगेशन के लिए जैसा कि मैंने आपको बताया कि आखरी में हम बताएंगे कि लीफ से प्रोपेगेशन कैसे करते हैं तो हमें उसके लिए कुछ लीफ्स चीए तो उन लीफ्स को हम निकाल लेंगे तो आपको यह ध्यान रखना है कि जो matured leaf होंगी आप उन्हें ही लीजेगा जो newly growth हुई जिन लीफ्स की वो propagate नहीं होती है तो हम जो भी plants है इनमें जो matured leaves है उन्हें निकाल लेंगे इस परकार से तो जो mother plant है हमारा हमें ज्यादा से ज्यादा matured leaf उसी plant से मिलेंगी मैं निकाल रहा हूं matured leaf को पता कैसे करना है कि leaf matured है या नहीं तो आप देखेंगे कि जो matured leaf होंगी उनके जो color है जो newly growth leaf है उससे अलग होगी तो हमने कुछ matured leaf निकाल लिए है अब हम इन्हें करेंगे report अपने नय गंबलों में तो report कैसे करना है और उससे पहले मैं बताऊं मिट्टी कैसे तयार करनी है तो देखिए मैंने मिट्टी तयार करकर रखे हुए इनके लिए आपको मिट्टी जो बनानी है चुकि इंडोर में हमें रखना होता है हम इने सेडेड एरिया में रखते हैं धूप में नहीं डारेक्ट रखते हैं आप रखना चाहें तो रख भी सकते हैं यह पौधे कहीं भी सर्वाइब कर जाते हैं पर इंडोर काफी ज़्यादा अच्छे होते हैं पौधे तो दोस्तों जो मिट्टी हमीं इसकी तयार करनी है उस मिट्टी में हमने मिलाया हुआ है 50% गार्डन स्वइल 20% हमने मिलाई यह सेंड और 10% हमने मिलाई यह राइस हस्क जो की मिट्टी को काफी ज़ादा पोरस करती है और उसके कारवन वाले जो नूट्रिसन्ज थे वो इन पौधों के लिए काफी ज़्यादा कारगर होते हैं उसके साथ हमने मिलाई है 20% वर्मी कमपोस्ट तो ये तीन चीज़ों को मिलाया और एडिसनल हमने दिया है इसमें फंगी साइट पौडर और एक मुठी करीब प्रॉक फास्पेट जो की कैलसियम की कमी को पूरी करेगा तो इतनी सारी चीज़े मिलाके और रेट हमने मिलाई है दोस्तों क्योंकि इंडोर रखना है आमें और मिट्टी को जो एक दूसरे के साथ मिट्टी जो है हाड नहीं होनी चीए इसलिए हमने रेट मिलाई है और रेट के साथ हमने आपको बताया राइसस थोड़ी से मिला ली है तो राइसस के कुछ अपने ही फायदे होते हैं राइसस के क्या क्या आप प्रॉपर्टीज है कैसे यूज करना है अगर आप देखना चाहते हैं तो उसकी वीडियो अपलोड़े चैनल पर आप उसे चैनल पर जाके देख सकते हैं तो इस प्रकार से देखे हैं हमने जगह बना ली है और एक एक पौधे को एक पौट में हम सिफ्ट कर देंगे दोस्तों मैं बताऊं आपको कि इसने प्लांट जो है अगर आप अपने घर में रखना चाहते हैं तो आप परसन के हिसाफ से एक से दो पौधे जितने परसन है उतने पौधे अपने रूम में रखिए आपको जो है अक्सीजन की कमी कभी महसूस नहीं होगी तो अगर आपने नहीं लगाया है तो इस पौधे को जरूर लगाए और काफी एजली नरसरी में भी अफलेबल है और एक एक पौधे से हजारों पौधे बनके तयार हो जाते हैं और आपने देखा अभी चार इंच के गंबले में ये पौधा करीब मैं 6 महने से एक पौधा मैं लेके आया था और मैंने छोड़ दिया था उसे रखके तो उसमें ये देखिए इतने सारे पौधे बन गए चार इंच के पौध में तो आप भी इसे बहुत ही इसली लगा सक तो दोस्तों देखिए इस प्रकार से हमने सभी पौधों को लगा के रिपॉट कर दिया है निकाल की अब इन में हम डाल देंगे पानी और एक बार पानी डालने के बाद इन्हें हम रखेंगे सेड़ेड एरिया में जहां डारेक्ट सनलाइट ना आती हो उसके बाद आप इसक करते हैं इनकी कटिंग के घ्रो करेंगे तो कैसे लगाना है उसके लिए हमीं किस मिक्सर में लगाना है तो अभी देख लेते हैं तो दोस्तों ये कुछ लीफ्स हैं जो हमने स्नेक प्लांट की ले रखी हैं इन्हें हमें ग्रो करना है तो ग्रो करने के लिए देखिए हमने कुछ लीफ्स ले रखी हैं और साथ में हम ये ले रहे हैं एक छोटी सी चोकरी जिसमें कि हमने काफी सारे ड्रेनेज होल बना लिए हैं डिनेज होल बनाना बहुत जरूरी दोस्तों क्योंकि पानी अगर रुख जाएगा तो फिर लिफ्स खराब हो जाएंगी जर्मिनेट नहीं होंगे इनमें से रूट्स नहीं निकलेंगे तो और जो मीडिया होगा हमारे जिसमें हम उगाएंगे वह होगा तो रूट निकल आएंगे पर जब हम जल यूज कर लेते हैं तो थोड़ा रूट्स जल्दी निकल के आती है नेचरल रूटिंग हार्मोन कहा लिजी आप अलेवरा जल को तो हम इसमें सीधे-सीधे रेत को भर देंगे और रेत इतना भरेंगे कि उपर से करीब एक से डेड़ हिंच की स्पेस इस पॉट में खाली रह जाए जिससे कि हम वाटरिंग कर सकें आराम से तो यह देखिए अब इसको आराम से जब आप स्नेक प्लांट में बताऊं अगर यह छोटी ड्वार्फ वराइटी की है तो इससे हम कट नहीं करेंगे पर जब जो बड़ी वाली स्नेक प्लांट होती जो दो-दो फिट की होती जिनकी पत्तियां तो आप उन्हें पत्तियों को कट करकर के लगा दीजिए वो पत्तियां बीच में से कट होने के बाद यहां से भी नई-नई रूट्स प्रोड्यूस करती हैं तो देखिए हमें करना क्या है बहुत ही सिंपल यह देखिए हमारा रूटिंग होर्मेन ऐलोवेरा है इसको हम पत्ति के जो नीचे का हिस्सा है जो हमने नीचे से अलग किया जहां से वहां अच्छे से ऐलोवेरा जेल लगाएंगे और यह इस प्रकार से इसमें लगा सेम यही प्रकारिया हम सभी में करेंगे देखिए और इसको हमने इसमें लगा दिया अगर आप यह अलोवेरा जल नहीं भी लगाते हैं तब भी इन में से रूट्स तो निकली जाएंगी बस थोड़ा टाइम ज्यादा लग सकता है तो इस प्रकार से देखिए हमने सभी को लगा दिया है और अब हम इन्हें रख देंगे ऐसी जगहें पर जहां दिन की सुबें की आदे से एक घंटे की धूप आती हो पहले इसमें हम कर देंगे अच्छे से वाट्रिंग और उसके बाद इसे रख देंगे ऐसे जगहां पर दिन की आदे से एक घंटे की धूप वह भी छंती हुई धूप मिले डारेक्ट सनलाइट नहीं और फिर जब इसमें एक बार रूट्स निकल जाएंगी तो इस पौद करके से हम छोड़ देंगे जो भी एक्स्ट्रा वाटर होगा वो ड्रेने जोलके रास्ते बाहर निकल जाएगा तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें कोई सवाल हो कोई सुझाओ ह तो कमेंट बाक्स में लिखना ना भूलें बहुत बहुत धन्यवाद